आप सभी को नमस्कार, मुझे उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। आज जो है वो क्लास नंबर थर्टीन है, यानी कि तेरह है। पिछली क्लास में मैंने आपको रेशियो एंड प्रोपोर्शन, अब मैंने आपकी चैप्टर की शुरुआत कर दी है। आपको पता होगा, जो बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझसे नए नए जुड़ रहे हैं तो मैं उनको एक बार जानकारी दे दूं, बाकी जो क्लासेज स्टार्टिंग से ले रहे हैं उनको तो पता होगा कि ये मैं जो क्लासेज दे रहा हूँ ये jharkhand SSC CGL जो आपका पेपर होने वाला है अगस्त में, उसका मैं टारगेट किया हूं, हिट किया हूं। मैथ का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर, पिछले 10 साल का जो क्वेश्चन पेपर जो सीजीएल लेवल का आया हुआ है, मैं उसी को उठा करके चैप्टर वाइज मैं आपको सॉल्व करवा रहा हूं, सिस्टम से, कहीं कहीं से नहीं, सेट वाइज नहीं। इससे क्या होगा कि आपका लगभग लगभग पूरा मैथे में कंप्लीट करवा दूंगा और पूरा मैथ जो है माथा में छप जाएगा। क्यों? क्योंकि आप सिस्टम से पढ़ रहे हैं, मैथ कनेक्टेड होता है। मैथ अगर कहीं कहीं से पढ़ेंगे तो कभी समझ नहीं। मैथ जानते क्या होता है? एक मोतियों की माला की तरह होती है, एक एक मोती के दाने उसमें पीरो पड़ते हैं तब वो माला का निर्माण होता है। मैथ ऐसे ही है। तो पहले मैंने स्टार्टिंग में आपको संख्या पत्ती और सरलीकरण के धांसू क्लासें दिए थे, लगभग लगभग मैंने नौ से दस क्लासें दिए थे। जो स्टूडेंट्स नहीं देखे हैं आप जाकर के मेरे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट पे चले जाइए और जाके वहाँ पे आप देख लीजिए, ठीक है। सारा वीडियो पड़ा हुआ है, सिस्टम से देखेंगे तभी मैथ में परफेक्शन आएगा। क्लियर है? आज जो हम चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं एकदम धांसू चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। मैंने आपको बता दिया था कि आपको पांच से सात चैप्टर बहुत ऑनेस्टी से पढ़ना है। इससे सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें पहला था अनुपात समानुपात, अब आज है औसत यानी कि एवरेज, अगला फिर क्या होगा परसेंटेज, फिर क्या होगा प्रॉफिट एंड लॉस, फिर क्या होगा सीआई यानी कि सिंपल इंटरेस्ट, फिर एसआई, ऐसे करके ठीक है सिस्टम से चलेंगे। ये चैप्टर्स पहले मोस्ट इंपोर्टेंट होते हैं। तो आज मैं आपको औसत का स्टार्ट करवा देता हूं। इसमें दो क्लासेस लगेंगे। ये चैप्टर बहुत टफ होता है, इसमें कुछ क्वेश्चंस थोड़ा आपको हैवी मिलेगा, घबराइए मत, सॉल्यूशन जबरदस्त दूंगा। आपको इतना जरूर पता होगा कि मेरा क्लास का ड्यूरेशन बहुत कम है। क्यों? क्योंकि मेरे जो सॉल्यूशन है ना वो जबरदस्त है, आपको टाइम लगेगा ही नहीं लगेगा। जो डेढ़ से दो घंटे की चीज होगी वो पैंतालीस पचास मिनट में करवा के निकल जाता हूं, क्योंकि मैं स्पीड लेके चलता हूं, मेरे में स्पीड है, मेरे सॉल्यूशन में एकदम फास्टर है, समझ गए नहीं, फास्टेस्ट मोड में रहता है। आपको चाहिए भी तो वही ना भाई, कंप्यूटर है, आप नौकरी लेना चाहिए तो सुस्ता दिमाग तो चलेगा नहीं, लेंदी मेथड तो पढ़ेंगे नहीं, तो इसलिए आपको तेज तर्रार सॉल्यूशन चाहिए। तो इसलिए माथा को हमेशा तेज रखा कीजिए जब भी मेरे मैथ से मुझसे पढ़ते हैं, और मैं जो कहता हूं उसकी बातों को गौर किया कीजिए, समझ गए, क्योंकि मैं दो सेकेंड में बहुत बड़ी बड़ी बातें बोल के निकल जाता हूं। इसलिए थोड़ा आपको पॉजिटिव रहना है, हमेशा पॉजिटिव जोश में रहा कीजिए, ठीक है। चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। लेकिन क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, जैसे मैंने आपको बताया है लेकिन फिर भी मैं बता दूं कि हमारा एक बैच मैं स्टार्ट कर रहा हूं, आपको ये पता होना चाहिए ना, आप मुझसे जुड़े हैं तो आपको ये पता होना चाहिए कि सर कौन कौन सा बैच स्टार्ट किए हैं, कर रहे हैं, तभी ना आप मुझसे जुड़े हैं। जिस चीज़ की आप तैयारी कर रहे होंगे वो आप बैच ज्वाइन करेंगे। तो मैं एक हाई लेवल बैच स्टार्ट किया हूँ, ये हाई लेवल बैच है, मैथ का कॉम्बो बैच है, जिसमें रेलवे का NTPC, group D, SI, RPF SI का फॉर्म भरे होंगे तो वो, एएलपी का फॉर्म भरेंगे तो वो, टेक्नीशियन का फॉर्म भरेंगे तो वो। ये एक हाई लेवल बैच है, क्योंकि अभी रेलवे में आप जानते होंगे 2024 और 25 बम्पर वैकेंसी आने वाली है। ग्रुप डी में 2 लाख के आसपास, एनटीपीसी में अड़तीस हज़ार के आसपास वैकेंसी आने वाली है। तो आपके लिए एक बेहतरीन बैच लेके आया हूं। ये हाई लेवल बैच होगा, जीरो से उठाएंगे और एकदम हीरो बनाएंगे। सात महीने का कोर्स होगा, इसी से अंदाजा लगा सकते हैं आप। सेवन मंथ्स तक मैं पढ़ाऊंगा और इस पूरे कोर्स की जो फीस होगी मात्र और मात्र इकतीस रुपया फीस है, थर्टी वन रुपीज़ फीस है। और मैं ये बीस जुलाई से शाम के साढ़े पाँच बजे आ रहा हूँ, बीस जुलाई से शाम के साढ़े पाँच बजे इसे मैं करूँगा। संपूर्ण मैथ होगा ये कंप्लीट। आपको जो मैं करवा रहा हूँ वो कंप्लीट मैथ नहीं है, वो चैप्टर वाइज है नहीं है, वो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करवा रहा हूँ। हाँ, ये मेरी उदारता है कि मैं आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर भी मैं आपको चैप्टर वाइज करवा रहा हूँ, इससे आपका मतलब हद तक कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन पूरा मैथ अगर आपको पढ़ना है और डीप हार्ड से हार्ड मैथ बनाना है आपको, तो ये आप बैच ज्वाइन जरूर करें। और मात्र इकतीस रुपया फीस है। मैं अपने यूट्यूब चैनल मी स्टार पे ही लाइव आऊँगा, मैंने कोई ऐप नहीं बनाया है, ठीक है। मेरा, मैं ऑनलाइन आया हूँ, मेरा एक अलग उद्देश्य है, अलग उद्देश्य से मैं ऑनलाइन आया हूँ, यहाँ दौलत कमाने के लिए नहीं आया हूँ। उसके लिए मैं ऑफलाइन से मैं, मैं कमा रहा हूँ, मुझे जितना चाहिए ऑफलाइन से मिल रहा है मुझे, ठीक है जी। चलिए आज की क्लास अब स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास बेहतरीन होने वाली है, ठीक है। दो क्लास इसकी लगेगी एवरेज की, आज पहली क्लास है। पहले क्वेश्चन लिखिए। सोलह शिक्षकों की औसत आयु अंठावन वर्ष है, उस समूह में एक नए शिक्षक को शामिल कर दिया जाए तो औसत आयु दो वर्ष बढ़ जाती है, तो नए शिक्षक की आयु क्या है? पहला ही it's a very very important question है, ठीक है। ऑप्शन है बानवे साल 92 इयर्स, दूसरा ऑप्शन है अट्ठासी साल 88 इयर्स, तीसरा ऑप्शन है 96 इयर्स और लास्ट ऑप्शन है 90 इयर्स यानी कि 90 इयर्स। मैं जानते हैं इस क्वेश्चन को मैं एक सेकंड में सॉल्व करवा सकता हूं, कहता रहा हूं एक सेकंड में यही बताऊंगा, यही आंसर निकला हुआ है, लेकिन वो नहीं, वो तो मैं आपको बताऊंगा ही बताऊंगा, लेकिन मैं इसका एक बेस पकड़ा देता हूं जो बहुत पॉपुलर है और ये आपको जानना है, क्योंकि किसी चीज का ना, देखिए कोई भी चीज का अगर वो बेस नहीं समझेंगे ना तो हमेशा उसमें परफेक्शन नहीं आएगा। इसलिए मैं आपको क्या कर रहा हूं, मैं चैप्टर वाइज करवा रहा हूं, मैं सेट वाइज नहीं करवा रहा हूं। सेट वाइज में ना कन्फर्म परफेक्शन नहीं आएगा। एक क्वेश्चन रहेगा कोई एक चैप्टर से, फिर दूसरा क्वेश्चन रहेगा किसी दूसरे चैप्टर से, तीसरा क्वेश्चन रहेगा तीसरे चैप्टर से, कभी आएगा परसेंटेज, तुरंत चला गया एज रिलेशन, तुरंत चला गया नंबर सिस्टम, माइंड ओझिल हो जाता है, कॉम्प्लिकेटेड मोड में चला जाता है, ठीक है। तो आप इस मेरी मेहनत का फायदा उठाइए। देखिए आप इतना जानते होंगे, इतना आपको पता होगा कि <clears throat> औसत बराबर क्या होता है, ये आपको पता होगा। औसत बराबर क्या होता है, एवरेज इक्वल्स टू क्या होता है, योग बट्टे संख्या, इतना तो आपको पता होगा, average equals to sum upon number. अगर इसी से योग निकालें तो योग बराबर क्या हो जाएगा, योग निकालें तो योग बराबर क्या हो जाएगा, संख्या गुने औसत, संख्या गुने औसत, या औसत गुने संख्या, एक ही इक्वल चीज है, संख्या गुने औसत कीजिए, औसत गुने संख्या कीजिए, ये हो जाएगा। मैं आपको इस चैप्टर का लगभग लगभग 95% क्वेश्चन इसी दो से करवा दूंगा, बेस से ही। तभी बोला हूं कि मेरा मैथ जबरदस्त है, क्यों कि मैं कोई ट्रिक नहीं बताता हूं, मैं जो बेसिक चीज है उस चैप्टर का वही बता देता हूं, उसी में खाली मैं आपको दिमाग लगवाता जाऊंगा, तोड़ ताड़ करूंगा मैं उसी में, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग उसको ऑपरेट करना शुरू करता हूं। तभी तो बोलता हूं कि मेरे मैथ बेजोड़ है, जो जो मैं कहता हूं वो करते जाइए। तो पहले हम इससे इसको बनाते हैं, बाकी मैं एक इतना धांसू सोल्यूशन दूंगा तो इक्कीस सेकंड में आंसर निकल जाएगा। थोड़ा पेशेंस रखें, अच्छी चीजों के लिए अच्छा समय लगता है। देखिए 16 शिक्षकों की औसत आयु अंठावन वर्ष है, 16 शिक्षकों की औसत आयु अंठावन वर्ष है। तो पहले 16 का हम क्या निकाल लेते हैं, योग। तो 16 शिक्षकों की औसत आयु अंठावन वर्ष है, तो 16 का योग क्या हो जाएगा, 16 गुने 28। अब ये बताया हूं योग बराबर क्या होता है, संख्या गुने औसत। तो संख्या है 16, औसत है क्या अंठावन, इसको गुना कर देते हैं, ठीक है जी। तो 16 का गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस, अट्ठाईस का आठ, हाथ में बारह, सोलह पंचे अस्सी, अस्सी बारह बानवे, नाइन टू एट, नौ सौ अट्ठाईस, ठीक है। अब अगर समूह में एक नए शिक्षक आ जाए तो 16 शिक्षक तो ऑलरेडी था, एक नए में आ गया तो कितना हो गया, 17 हो गया। अब 17 का योग निकाल लेते हैं। तो जब नया शिक्षक आता है तो समूह की औसत आयु 2 वर्ष बढ़ जाती है, यानी कि आयु थी औसत आयु अंठावन और 2 बढ़ गया तो अंठावन दो कितना हो गया, 60। अब इसको गुना कर देते हैं, सत्रह छक्के एक सौ दो होता है, एक जीरो लगा देंगे तो 1020 हो जाएगा। कैलकुलेशन बेस्ट रखा कीजिए। और मैं बार बार कह रहा हूँ, मैं इजी डाटा भी यहाँ ला सकता था, मैं 10 और 12 ला देता, उससे आपको फायदा नहीं होगा। मैं बार बार कर रहा हूँ, हार्ड से हार्ड चीज़ें बनाने की कोशिश कीजिए, हार्ड से हार्ड बनाएंगे इजी अपने आप बनने लगते हैं। इसलिए डाटा हर टाइप का क्वेश्चन होता है, तो मैं डाटा जानबूझ के टफ दे रहा हूँ, ठीक है। तो अब निकाल लीजिए, अब इसमें क्या दिक्कत है, कुछ नहीं। तो 16 शिक्षक की टोटल एज कितनी हो गई, 928, और 17 शिक्षक की टोटल एज आपने निकाला, योग निकाला, कितना हो गया 1020। आपको एक का निकालना है तो 1020 में से 928 को घटा दीजिए तो कितना आएगा, 92 साल। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, 92 ईयर्स। जो नया शिक्षक आया उसकी एज कितनी थी, 92 ईयर्स। देखो बना तो लिए लेकिन कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन होने के कारण आपको दिक्कत करेगा, 2 4 5 10 सेकंड का टाइम लेगा। अब मैं आपको एक जबरदस्त चीज बताता हूं, ये तो आप समझ गए ना, इसको हटाओ।
अब देखो आप इसको नोट कर लेना, वीडियो पॉज करके नोट करना। आप समझो, मैं हमेशा कहता हूं मेरे मैथ्स, मैं क्या बोल रहा हूं कि जो दो घंटे की चीज है वो 45 से 50 मिनट में निपटा देता हूं। मेरे सॉल्यूशन बेजोड़ है, बार बार मैं ये कह रहा हूं, आप पढ़ रहे होंगे मुझसे तो जान रहे होंगे। जो मैं कहता हूं उसको यहां छापने की कोशिश करो, नोट बाद में करना भाई, असली नोट यहां होता है। जो कहता हूं उसको नोट करने पर ध्यान रहेगा ना, आधा कॉन्सेप्ट समझ में आएगा, आधा नहीं समझ में आएगा, तो कहोगे सर क्या बता दिए, कुछ समझ में नहीं आ रहा। देखिए अब मैं जबरदस्त चीज बताता हूं। सोलह शिक्षकों की औसत आयु कितनी है? अंठावन वर्ष। इसका मतलब यह हुआ कि सोलह व्यक्ति की औसत आयु अंठावन वर्ष है, तो हम एग्जैक्ट तो नहीं बता सकते कि इसमें एक व्यक्ति का एज क्या होगा, लेकिन इसके आसपास ये जरूर पता चल गया अगर सोलह व्यक्ति की एवरेज एज अंठावन है तो सबकी एज अंठावन के आसपास ही होगी। पहले सुनना, इसमें हो सकता है कोई उनसठ साठ का हो, कोई साठ साल का हो, बात को समझ रहे हैं। इसमें हो सकता है कि कोई पचपन साल का हो। एवरेज एज का मतलब क्या होता है? लॉजिक, एवरेज एज किसे बोलते हैं? योग बट्टा संख्या हो तो गणितीय फार्मूला है, उसको हटाओ ना। एवरेज एज का मतलब होता है किसी चीज का नियर बाय वैल्यू, एवरेज। जैसे मान लीजिए कहा कि दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और रांची, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और रांची का एवरेज टेम्परेचर है 41 डिग्री सेल्सियस। इससे क्या पता चला? इससे यह पता चला कि इन चारों महानगर में टेम्परेचर जो है वो इकतालीस के पास है। मान लीजिए, अगर मान लीजिए दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और रांची का अगर टेम्परेचर है 41 डिग्री सेल्सियस, तो इससे क्या पता चला आपका कि चारों नगर का टेम्परेचर जो है उसी के आसपास है। किसी में हो सकता है बयालीस हो, किसी में हो सकता है चालीस हो, किसी में हो सकता है तैंतालीस हो। एवरेज का मतलब ये होता है, एग्जैक्ट नहीं पता चलता है, लेकिन नियर बाय अनुमान लगा ले तो। आप टेंथ में पास किए होंगे, बोर्ड के एग्जाम दिए होंगे, आपका टेंथ में एवरेज मार्क्स मान लीजिए आपका एवरेज है सिक्सटी टू मार्क्स टेंथ में एवरेज मार्क्स। इसका मतलब क्या पता चला सामने वाले को? फॉर्म भरते हैं तो वहां आप लिखते हैं ना एवरेज मार्क्स सिक्सटी टू, बासठ मान लीजिए, कुछ भी जो आपका है वो लिख देते हैं। इससे क्या पता चलता है एग्जामिनेशन को या कमीशन को, बोर्ड को? इसका मतलब ये चलता है कि आपने टेंथ के एग्जाम में अगर आपका एवरेज मार्क्स बासठ है, इसका मतलब है कि हर पेपर में आपने बासठ के आसपास ही मार्क्स उठाया है। किसी में तिरसठ, किसी में एग्जैक्ट नहीं बता सकते हैं, किसी में साठ, किसी में अंठावन, किसी में चौंसठ, किसी में किसी में निन्यानवे नहीं उठाया होगा आपने। इससे ये पर निन्यानवे उठाया तो एवरेज बासठ ही नहीं आता। बात को समझ रहे हैं? तो इसका मतलब है सोलह शिक्षक की औसत आयु अंठावन थी, तो एग्जैक्ट तो नहीं पता चलेगा एक की आयु कितनी थी, लेकिन इतना समझ गए, लॉजिक लगा रहे हैं। देखो घसनठा दिमाग, गधा वाला दिमाग मत रखा करो, कभी एग्जाम नहीं क्रैक कर पाओ, नौकरी नहीं ले पाओगे, बुड़बक वाला काम नहीं करना है, दिमाग को तेज रखना है। तो एक की कितनी होगी? अंठावन। ये लॉजिक लगाया मैंने, अगर सोलह का और औसत एज है अंठावन, तो एक का कितना होगा? अंठावन, नियर बाय लिया था अंठावन। अब देखो, अब जब समूह में एक नया आदमी आया तो औसत एज कितना बढ़ा दिया? दो। तो जब एक आया, ध्यान से सुनना, तो दो बढ़ाया है, तो एक आया तो टोटल हो कितना गया? सत्रह। सोलह पहले से था, एक आया सत्रह, तो एक पे दो बढ़ा है तो सत्रह पे कितना बढ़ा होगा? सत्रह दूनी चौंतीस, ये बढ़ा, ये इसमें आया ना चौंतीस, ये इसमें जोड़ दो, जोड़ो बानवे साल। देखो एक मिनट, क्लियर है? कितना साल आया आंसर? बानवे साल। देखो एक सेकेंड में निकला आंसर, कुछ नहीं करना है। अगर यहां कहता कि घट रहा है तो घटा देते, एक पे दो बढ़ा तो सत्रह पे कितना बढ़ेगा? देखो कैलकुलेट एक सेकेंड में यही बच्चा करता है, अंठावन आ एक पे दो, सत्रह दूना चौंतीस, यही जोड़ दीजिए, आंसर आपका निकला हुआ है। कोई दिक्कत देख लीजिए। अब आप ध्यान सुनना, जब भी कोई ये टॉपिक इस जानते हैं इसका टाइप है, थोड़ा मैं माथा में फिट कर देता हूं चीज, ये करेंगे कहां पर। जब भी किसी समूह में कोई व्यक्ति आ रहा होगा, एक व्यक्ति जब भी किसी समूह में आ रहा होगा तो आप यही करोगे, प्लस होगा तो प्लस कर देना, माइनस होगा तो माइनस कर देना। इसका एक उल्टा भी होता है, जब किसी समूह से एक व्यक्ति जा रहा है, सेम उसमें भी यही करेंगे, लेकिन उसमें साइन चेंज हो जाएगा। आ रहा होगा तो प्लस होना चाहिए, लेकिन हो जाएगा माइनस क्योंकि जा रहा है। थोड़ा लॉजिक लगाया करो। अगर घट रहा होगा तो होना चाहिए माइनस, लेकिन हो जाएगा प्लस। आपको पता चलेगा क्वेश्चन से। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला देखिए, एक बेहतरीन क्वेश्चन है। क्वेश्चन लिखिए पहले, ग्यारह क्रिकेट खिलाड़ियों की औसत आयु 20 वर्ष है। यदि कोच की औसत आयु भी शामिल कर ली जाए तो औसत आयु 10% बढ़ जाती है। तो कोच की आयु ज्ञात करनी है, 48 साल, 44 साल, 40 साल और 36 साल। देखो मैं डायरेक्ट बनाऊं, एक तो आप ऐसे बना सकते हो, पहले जो बता रहा हूं, ग्यारह का योग निकाल लीजिए, कोई बात नहीं, मैं दोनों बताता जाता हूं। ग्यारह गुने बीस, एक तो आप ये निकाल लो, ठीक है। यदि कोच की आयु भी शामिल कर ली जाए तो ग्यारह था, कोच आ गया तो हो गया बारह, तो बारह का योग निकालेंगे तो औसत आयु दस परसेंट बढ़ जाती है। तो औसत आयु है कितना, बीस, तो बीस का जो दस परसेंट निकालोगे तो दस परसेंट का मतलब पता होगा कितना हो गया, दो, यानी कि औसत आयु दो थी, अति बीस थी, अब दस परसेंट का मतलब हुआ दो बढ़ा, तो औसत आयु कितनी हो गई, बाईस। इन दोनों को गुना करके घटा दो, कोच का आयु निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अब देखो यहाँ पर मैं एक सेकेंड में आंसर निकलवाता हूँ। ग्यारह क्रिकेट खिलाड़ियों की औसत आयु 20 वर्ष थी, इसका मतलब सबकी आयु किसके पास थी, 20 के पास थी। एग्जैक्ट नहीं पता लेकिन सबका अनुमान लगा लिए 20 था। अब एक पे कितना बढ़ा, दो बढ़ा, तो कितना हो गया बारह, ग्यारह एक आया बारह, तो एक पे दो बढ़ा तो बारह पे कितना बढ़ा होगा, चौबीस, जोड़ दो चौवालीस। देखो एक सेकेंड में आंसर निकला। डाटा बचा, अगर मान लीजिए यहां डाटा दे दे तीन सौ चौंसठ, पांच सौ बारह पॉइंट में दे देता है डाटा 25.9, बात को समझ रहे हैं? तो लेने के देने पड़ जाएंगे, मैं डाटा से आपको बचा दिया हूं। आई बात समझ में? एक क्वेश्चन और देखिए, क्लियर हो गया ये कंप्लीट। नेक्स्ट क्वेश्चन कहा तो रहा हूं, बेहतरीन चीज बता रहा हूं, ध्यान से देखना। अब देखो जबरदस्त क्वेश्चन है। एक ट्रक और चार कारों का औसत वजन 48 केजी है। एक ट्रक और चार कार यानी कि पांच चीजें होंगी, 48 वजन है। यदि ट्रक का वजन निकाल दिया जाए तो एक किलो वजन कम हो जाता है। तो ट्रक का वजन कितना है जो निकाला गया है ट्रक, ठीक है, 50 केजी, तिरपन केजी, इक्यावन केजी और बावन केजी। देखो ये एक सेकेंड में निकलवा देता हूं मैं, एक सेकेंड में। एक तो यह है कि चार एक पांच ऐसे निकाल सकते हो, पांच गुने अड़तालीस, एक ये निकालो जितना आया गुना करो। फिर यदि एक ट्रक हटा जाए तो यानी कि चार बच गया, चार ची, पांच चीजें में घटे तो औसत वजन एक किलो कम हो जाता है। अड़तालीस था तो एक कम हो गया सैंतालीस। इन दोनों को सॉल्व कर लो, आंसर निकालो। देखो मैं एक सेकंड बना देता हूँ, देखो कैलकुलेशन है, है ना। अब मान लीजिए यहाँ रहता चौदह, यहाँ रहता सत्रह, यहाँ रहता अट्ठाईस, यहाँ रहता, तब क्या करते? जो पहला क्वेश्चन में डाटा था जो दिक्कत हुई थी, वही तो बात है ना। तो टाइम बचाना है, जितना स्मार्ट कर रहा हूँ, बेस्ट हम बेस्ट चीज देख रहा हूँ, इससे बेस्ट कुछ नहीं हो सकता। अब निश्चिंत अगर होता तो मैं बता देता, ठीक है। अब क्या है, तो पांच आदमी का या पांच चीज है, उसका औसत वजन अड़तालीस का मतलब सबका वजन कितने के आसपास था, अड़तालीस के आसपास था। अब एक गया तो कितना कम हुआ, एक। तो अब ध्यान सुनिए, एक एक गया तो कितना कम हुआ, एक घटा, तो एक चला गया था तो पांच समान, पांच चीजें थी, उसमें एक गया तो बचा चार है ना, तो एक पे एक कम हुआ तो चार पे कितना कम हुआ होगा, चार कम हुआ होगा। तो लेकिन यहां पे होना चाहिए माइनस, चार माइनस होना चाहिए, लेकिन नहीं होगा। क्यों? क्योंकि एक चीज समूह छोड़ के जा रहा है, ट्रक निकाला जा रहा है। तो जब समूह से कोई भी चीज एक छोड़ी जाए तो यहां पे साइन चेंज करेंगे, कम हो रहा है तो इसको जोड़ेंगे, कितना आ जाएगा बावन। इसका आंसर क्या आएगा, चौथा ऑप्शन बावन। देखिए धाराधार निकालना, दूसरा इसको गुना करके निकाल सकते हो आप, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन समझते जाना, तब वीडियो पॉज करके आराम से नोट कर लेना, क्वेश्चन लिख लिया करो, क्वेश्चन के लिए मैं टाइम देता हूं। देखिए सत्ताईस लड़कों के एक समूह की औसत आयु इक्कीस वर्ष है। देखो अब इस क्वेश्चन को एक मिनट रुक जाइए, क्वेश्चन तब तक लिख लीजिए आप लोग। सत्ताईस सत्ताईस लड़कों के एक समूह की औसत आयु 21 वर्ष है। यदि कोई लड़का समूह छोड़ देता है, देखिए समूह से जा रहा है तो औसत आयु 21.7 हो जाती है, तो समूह छोड़ने वाले लड़के की आयु ज्ञात करनी है। बाबू इतना हैवी क्वेश्चन है, तेल निकाल देगा जी, तेल निकाल देगा बनाने में। देखो कितना डाटा हैवी दिया है। अगर बनाओगे तो पहले क्या गुना करोगे, 27 का निकालो तो 27 गुने 21, इसको गुना करके रखो। फिर एक लड़का चला जाता है तो 27 से बाद कितना हो गया 26, तो औसत आयु ध्यान से देखो 21 था, औसत आयु 21.7 हो जाएगी।
गौर किए समझे, 21.7 से गुना करना पड़ेगा इसको। अब लेने के देने पड़ गए, नानी याद आ जाएगी। अब 26 को गुना करो 217 से, तब पॉइंट लगा फिर गुना करो। अब देखो मैं एक सेकंड इसको घटा दोगे आंसर निकल जाएगा। अब देखो मैं एक सेकंड बनाता हूं, एक सेकंड में झंझना आ जाएगा अंदर से। 27 लड़कों के समूह की औसत आयु कितनी थी? 21। इसका मतलब सबकी एज कितने के आसपास थी? 21 के आसपास थी, एग्जैक्ट नहीं पता चला। अब एक गया तो एक गया तो बचा 26, तो गया तो एक ध्यान सुनो 26 हो गया, तो 26 एक गया तो हो गया 26, लेकिन जब एक छोड़ के गया तो औसत आयु कितना कर दिया? 21.7 था 21 और कर दिया 21.7, तो कितना बढ़ा के गया? 0.7। तो 26 पे कितना बढ़ाया होगा? एक पे 0.7 बढ़ाया तो 26 पे कितना बढ़ाया होगा? 0.7। धड़ाक से इसको गुना कर सकते हैं, सात छक बयालीस का दो हाथ में चार, सात दूनी चौदह, चार अठारह, एटीन पॉइंट टू। अब क्या करा है, ये हो गई तो ये तो बढ़ गया, था इक्कीस, इक्कीस पॉइंट सात हो गया तो ये बढ़ गया, लेकिन यहां पर होना चाहिए अठारह पॉइंट टू जो है ये होना चाहिए यहाँ पे प्लस, लेकिन ये बढ़ा है, समूह छोड़ के जा रहा है तो साइन चेंज हो जाएगा, प्लस है तो क्या हो जाएगा? माइनस हो जाएगा। यहाँ लगा दो ये जीरो, आठ हो गया, ये कितना हो गया? अठारह तीन इक्कीस, दो, दो पॉइंट एट। इसका आंसर क्या है? टू पॉइंट। देखो कितना तेजी से निकला, ओरली बनता है। Calculation must be better, calculation बहुत जबरदस्त रखना, तभी तो कह रहा हूं बेजोड़ चीज बता रहा हूं, आप आराम से देखें, विश्वास करें, दुनिया विश्वास पे ही चलती है। ठीक है जी, चलिए अगला, नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन, एक नाव में यात्रा करने वाले 10 श्रमिकों का औसत वजन 2.8 किलोग्राम है। देखो आजकल डाटा ऐसे ही आते हैं, इसलिए बार बार मैं कह रहा हूं डाटा मैं बहुत अच्छा दे रहा हूं, आपके फायदे के लिए कर रहा हूं। एक नाव में यात्रा करने वाले 10 श्रमिकों का औसत वजन 2.8 किलोग्राम बढ़ जाता है जब एक श्रमिक जिसका वजन अंठावन केजी है उसके स्थान पर एक नया श्रमिक लग जाता है, आ जाता है। तो नए श्रमिक का वजन ज्ञात करना, ये रिप्लेसमेंट वाला है। एक समूह में से एक जाएगा और दूसरा आएगा, ये टाइप नंबर थर्ड होता है। अभी तक टाइप नंबर 2 करवा दिया हूं कि किसी समूह से एक व्यक्ति गया, किसी समूह से एक व्यक्ति आया, ऐसे था दो। तो अब इसमें देखिए ये रिप्लेसमेंट वाला बोलते हैं कि एक जाएगा एक आएगा, तो सदस्य पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। 10 श्रमिक है और उसमें से एक चला गया और एक आ गया, तो 10 ही ना रहा, इसमें घाटा बढ़ा नहीं ना, संख्या तो वही जितना आदमी होगा उतना ही रहेगा। देखो जबरदस्त सोल्यूशन था। ऑप्शन है अड़सठ के जी, छियासी के जी, बयासी के जी और चौरासी के जी। एक सेकंड में निकलवाता हूं, दूसरा सेकंड नहीं मैं लगने दूंगा। देखिए आपको क्या करना है, 10 श्रमिकों का औसत वजन 2.8 केजी बढ़ जाता है जब एक श्रमिक जिसका वजन अंठावन केजी है, ठीक है, उसके स्थान पर कोई दूसरा आ जाता है। देखिए 10 आदमी है, उसमें एक आदमी जो है अंठावन केजी वाला है, ध्यान सुना, एक सेकंड बता देता हूं। दस आदमी है, उसमें एक जो मजदूर है वो अंठावन केजी का है, उसके स्थान पे एक गया, वो अंठावन केजी वाला चला गया और उसके बदले में दूसरा आया। तो दूसरा जो आया तो वो क्या किया, उस सब का वजन जो है 2.8 केजी बढ़ा दिया सबका। अंठावन केजी के स्थान पर तो गया वो, अट्ठावन अंठावन वाले चला गया, अंठावन केजी वाला, उसके बदले में दूसरा आया, तो जो आया वो 2.8 केजी बढ़ा दिया है वजन। तो जो आया तो अंठावन केजी तो लेके आया ही आया, क्योंकि गया था अंठावन वाला तो अंठावन लेके आया, लेकिन बढ़ाया कितना अंठावन केजी के अलावा 2.8। तो एक पे अगर 2.8 केजी बढ़ा होगा तो 10 पे कितना बढ़ा होगा, 2.8 को क्या करेंगे, 10 से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, 28 केजी बढ़ा होगा। इसमें कह रहा है बढ़ रहा है तो धर से इसमें जोड़ो, 28 इसमें जोड़ दो बाबू, आंसर निकला हुआ है आठ आठ सोलह पाँच दो सात ग्यारह, छियासी केजी का था वो नया वाला जो आया। देखे बनाओगे बनाते रह जाओगे। क्लियर हो रहा है, कोई दिक्कत तो नहीं, समझ रहे हैं बात को जो मैं कह रहा हूं। दिक्कत हो बार बार वीडियो को देख लेना, मेरे शब्दों को सुनने की कोशिश करना। मैं बार बार कह रहा हूं मेरे शब्द में ही ताकत है, जो मेरे कॉन्सेप्ट हैं वो मैं आपको डिलीवर कर रहा हूं शब्द के माध्यम से। शब्द को छापो दिमाग में, बार बार करो, यहाँ छापो। मेरे मैथ के सॉल्यूशन जबरदस्त हैं, बहुत कम समय में बहुत सारी चीज़ें बता के निकल जाता हूँ। कौन खाली कॉन्सेप्ट पकड़ने की कोशिश, क्लियर हो गया। और यहाँ कहता कि घट रहा तो इसमें से अट्ठाईस घटा देते, रिप्लेसमेंट वाला था। अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अब आप ये बना लेंगे, अब मुझे ये क्वेश्चन देने की जरूरत नहीं है। देखो ये बेहतरीन क्वेश्चन है, ये थोड़ा हैवी क्वेश्चन है, थोड़ा सा आप ध्यान से देखना, जबरदस्त क्वेश्चन है ये। मैं आपको दो सेकंड के भीतर इसको बनवा देता हूं, खाली ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को। पहले क्वेश्चन लिखिए। क्वेश्चन है, यदि 40 केजी वजन वाला एक व्यक्ति शामिल होता है किसी समूह में तो समूह का औसत वजन 1 केजी बढ़ जाता है। यदि इस व्यक्ति का वजन 28 केजी होता तो औसत वजन 1 किलो कम हो जाता, तो समूह का वास्तविक वजन क्या है? It's a very very important question. चौंतीस KG, चौबीस KG, उनतालीस KG, thirty nine KG, twenty nine KG. अब देखो कह रहा है एक समूह है, उसमें से एक चालीस एक चालीस केजी वाला व्यक्ति जो है वो शामिल हो जाता है। एक समूह है उसमें एक चालीस केजी वाला व्यक्ति आया, चालीस केजी वाला एक व्यक्ति आया, ध्यान से सुनना ये बहुत टफ क्वेश्चन है, बनाओगे ना नानी याद आ जाएगी। और देखो मैं पांच सेकंड में गर्दा उड़ा देता हूं, खाली कॉन्सेप्ट समझो। चालीस केजी वाला आया, चालीस केजी वाला आया तो एक वजन बढ़ा देता है, लेकिन वही चालीस केजी वाला अपना वजन अट्ठाईस केजी कर लेता तो औसत वजन घट जाता। बात को समझ गए? तो कह रहा है कि उस समूह का एक्चुअल वजन क्या था। तो चालीस लेके आया, चालीस वजन लेके आया तो एक केजी बढ़ाया, अट्ठाईस लेके गया तो एक केजी घटाया, यानी कि कहने का मतलब है कि एक केजी बढ़ाया और एक केजी घटाया, ठीक है। तो ये दोनों का अंतर निकालो, तो दोनों का अंतर मतलब समझते हैं, एक और माइनस एक का अंतर क्या होगा पता है आपको? एक और माइनस एक का अंतर क्या होगा, माइनस इसके बीच में लगाएंगे।
जब 40 केजी लेके आया, 1 केजी बढ़ाया, जब 28 केजी कर लिया तो 1 केजी घटाया, तो 1 माइनस एक, तो घटाएंगे तो क्या होगा, 1 में से माइनस वन घटाओगे तो क्या होगा, 2 होगा। मैं अंतर निकाल रहा हूं, अंतर क्यों, क्योंकि 40 केजी अब 28 केजी का अंतर निकालो, 40 केजी और 28 केजी का अंतर कितना हो गया, 12 केजी। अब मैंने यहाँ पे जब, जब ये 40 केजी से वजन 28 केजी कर लिया तो मैंने अंतर निकाल दिया तो 12 केजी, तो 12 केजी कितने के बराबर हुआ, एक गया एक कम किया, तो टोटल का अंतर निकाल दो, तो 2 पर 12 हुआ, 2 पर 12 हुआ तो एक पे कितना होगा, 2 से भाग दे देंगे यानी कि 6, तो यानी कि 6 केजी ये घटा चुका है। कितना हो गया ये 40 था, इसमें से 6 माइनस कर दो तो कितना आएगा, 34। देखो ऑप्शन नंबर पहला ही इसका आंसर है। आई बात समझ में? जब भी बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, क्वेश्चन का लेवल बढ़ाया तो यहाँ से पूछता है। जब एक समूह में कोई कहेगा 50 वाला आया, 2 बढ़ा दिया, फिर 50 के बदला उसका वजन 30 हो जाता है, 3 घटा दिया, ऐसे ही बनाना, दोनों का अंतर निकाल लेना, इसका अंतर करना, एक पे निकाल लेना, जितना आया उसको घटा देना, आंसर निकल जाएगा। समझ में आ गया? मैंने पूरा समझा भी दिया है और बता भी दिया है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट बेहतरीन क्वेश्चन है, it's a very very important question. सारे क्वेश्चन बेहतरीन ही होते हैं, मैं बार बार बोल देता हूं, मेरे पास कभी भी मुझे सुस्त बच्चे अच्छे नहीं लगते, सुस्त छात्र को मैं पसंद ही नहीं करता हूं। हाँ सर, हाँ कितना हुआ ये, मारेंगे चोटा, कितना हुआ ये पूर्वक कहीं का, ऐसे नौकरी लेगा जी, ऐसे ये तेज रखना पड़ता है, समझ गए ना। वैकेंसी होती है 5000, 20 लाख बच्चा फॉर्म भरता है, तो नौकरी कैसे मिलेगा? कहीं लाठी चला के वहां पे भाला चलाने लगो, नहीं, मेहनत करके दिमाग को हराना पड़ेगा उसको। होगा नौकरी तो पाँच ही हजार को, तो किसको होगा? जो क्रीम लेयर का अच्छा होगा, जो आपके भलाई के लिए कर रहा हूं। पढ़ते हैं तो मन ला के पढ़िए, एक एक घंटा पढ़ते हैं, पूरा गाड़ दीजिए दिमाग को, बात को समझ रहे हैं, यानी कि कहीं और ध्यान है तब कभी नहीं होगा। देखिए अब क्वेश्चन बेहतरीन क्वेश्चन है, 2 सेकेंड बना दूंगा। सॉल्यूशन के लिए टेंशन फ्री रहिए, मैं बारह बोला सॉल्यूशन मेरे पास टाइम लगेगा ही नहीं, ठीक है। 36 विद्यार्थियों द्वारा प्राप्त औसत 55 अंक था, 36 विद्यार्थी का अंक था, लेकिन यह पाया गया कि 64 को गलती से 46 मान लिया गया था, तो गलती हो गई ना। तो कह रहा वही अंकों का सही माध्य क्या है। एक चीज मैं आपको बता दूं, माध्य औसत को ही माध्य कहा जाता है। It's a very very important, आगे आप सीखोगे अगले क्लास में। प्रथम 100 धनात्मक पूर्णांकों का माध्य ज्ञात करें, इसकी एक क्लास और लगी, अगली क्लास में छोटे छोटे क्वेश्चन आएंगे। प्रथम 100 धनात्मक पूर्णांकों का माध्य ज्ञात करें, बहुत सारा बच्चा कंफ्यूज कर गया, मीन क्या कहते हैं, इंग्लिश में उसको मीन बोलते हैं, औसत को ही माध्य कहा जाता है, ठीक है। तो 36 विद्यार्थियों का प्राप्तांक कितना था, 52, अब उसमें से एक संख्या चौंसठ को गलती से जो है वो छियालीस ले लिया गया, तो गलती हो गई। तो वही कह रहा है कि सही चीज क्या होगा, तो सही ये तो गलती है ना, छत्तीस विद्यार्थियों का औसत था बावन, ये गलत आ गया। क्यों गलत आ गया कि चौंसठ लेना था ले लिया छियालीस, तो बावन नहीं आएगा, गलत आएगा। तो वही कह रहा है कि तब सही क्या आएगा, एग्जैक्ट क्या आएगा, ये ऑप्शन है, चौवन आएगा सही कि तिरपन पॉइंट पाँच आएगा कि तिरपन आएगा कि बावन पॉइंट पाँच आएगा, क्या होगा सही? बात को समझिए। अब ऐसे समझिए, आपको किसी को देना था इकतीस रुपया, आपको इकतीस रुपया देना था, मेरा कोर्स थर्टी वन रुपीज़ का है, मुझे आपको देना था इकतीस रुपया और आपने मुझे गलती से दे दिया तेरह रुपया, थर्टीन रुपीज़, तो गलती किया ना आपने मुझे, मुझे इकतीस रुपया देना था ना, तो वही कह रहा है। देखो ज़बरदस्त तरीका बताता हूँ, बनाओगे बहुत बड़ा तरीका है, छत्तीस को बावन से गुना कर दोगे, फिर इसमें प्लस छोटन करोगे, फिर फोर्टी सिक्स करोगे, फिर नीचे भाग दोगे छत्तीस से, तब जाकर आंसर निकलेगा। देखो मैं बताता हूँ, आपको लेना था चौंसठ और गलती से आप क्या ले लिए हो, छियालीस ले लियो, तो गलती से छियालीस ले लियो यानी कि कम ले लियो, कितना कम ले लियो तो घटा दो इसको, तो घटाओगे इसको तो कितना हो जाएगा अट्ठारह कम ले लियो आप, ले लियो कम अठारह, ये कम लिए हो, लेना था चौंसठ, मुझे देना था चौंसठ रुपया और आप मुझे दे के चले गए छियालीस रुपया, तो अट्ठारह रुपया कम दिए, ये कम है ना, तो इसमें जुड़ेगा ना, अगर ज़्यादा होगा तो इसमें से घट जाएगा। बात को समझ रहे हैं, दोनों टाइप का क्वेश्चन आता है। तो यहां पर लेना था चौंसठ, ले लियो आप छियालीस, तो अठारह कम लियो, तो ध्यान सुनो, तो अठारह का औसत निकालो तो छत्तीस पे निकालोगे ना, तो छत्तीस सॉरी अठारह बटे में छत्तीस, औसत बराबर क्या होता है, योग बटे संख्या समापन नंबर। अब इसको काट दो, अठारह दूनी छत्तीस, कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव, तो औसत जीरो पॉइंट फाइव आपने कम लिया था तो इसमें जोड़ दो, तो बावन में पॉइंट फाइव जोड़ोगे तो आंसर कितना आएगा बावन पॉइंट पाँच। बात को समझ गए। और यहीं पर यह कहता कि लेना था छियालीस, डाटा को चेंज कर रहा हूं, और ले लिया गलती से चौंसठ, तब आपने ज़्यादा ले लिया, तो ज़्यादा लेते तो फिर बावन में से घटा देते, तब इसका आंसर आता है इक्यावन पॉइंट पाँच। ठीक है, ये ध्यान से देख लेना, घटाना जोड़ना पड़ता है, कम लिए होगे तब इसमें जोड़ोगे, अगर ज़्यादा ले लोगे तो इसमें घटा दोगे। आई बात समझ में, ऐसे ही निकाल लेना। अब ये क्वेश्चन ध्यान सुनो, ये एक नंबर पे भी आता है, ये दो नंबर पे भी आता है, टफ किया तो तीन नंबर भी दे देगा जी। आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड और कैलकुलेशन चेक करता है कि आप बहुत कम समय में सब चीज़ों को समझ पाते हैं कि नहीं, यही चेक करता है, आपका एक्यूरेसी चेक करता है। तो मैं आपको दो पे नहीं दे करके तीन पे दे देता हूँ, तीन दे देंगे, वही बोल रहा हूँ ना, हार्ड दूंगा ईजी अपने आप बनेगा। तो अब तीन पे देखिए, देखिए तीन पे ले आया हूँ, दो छोड़िए दो बन जाएगा, एक सीख लिया, अब बनाइए अब बड़ा क्वेश्चन। पचास अवलोकनों का औसत सत्ताईस, सॉरी पचास अवलोकनों का औसत तेईस पाया गया, पचास अवलोकनों का औसत तेईस पाया गया, उनमें से तीन अवलोकन उन्नीस, तैंतीस और छियासठ को गलती से तीस, अड़तीस और उनहत्तर समझ गया, सिक्सटी नाइन समझ लिया गया गलती से। तो अवलोकन का वास्तविक औसत क्या होगा? तो देखो पचास का <clears throat> अवलोकन का कोई चीज है, उसका कितना औसत पाया गया तेईस, लेकिन गलती से देखिए तो आपको तीन अवलोकन क्या क्या लेना था, लेना था उन्नीस, तैंतीस और छियासठ लेना था ये, और आपने गलती से क्या ले लिया, तीस, अड़तीस और क्या ले लिया आपने, उनहत्तर, यानी कि सिक्सटी नाइन। तो अब आप जोड़ के देखो, तो पहले इसको जोड़ते हैं, छः तीन नौ और नौ अट्ठारह, मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ बराबर ऊपर लिखता हूँ, छः तीन नौ और नौ अट्ठारह का आठ हाथ में एक, छः तीन नौ और एक दस और एक ग्यारह। आई बात समझ में? आपको 118 लेना था, लेकिन गलती से कितना लिए वो देख लेते हैं, नौ और आठ सत्रह, सत्रह का सात, ठीक है जी। अब ये हो गया एक हो गया, छः तीन नौ, नौ तीन बारह, एक तेरह, कितना था एक सौ सैंतीस। तो आपको लेना था 118 और आपने गलती से क्या ले लिया एक सौ सैंतीस। इस बार आपने ज़्यादा लिया है, हम्म, तो घटाना पड़ेगा इसमें। तो ज़्यादा लिया है तो कितना ज़्यादा लिया है वो भी देखिए आप, कितना ज़्यादा लिया है, तो अट्ठारह दूनी छत्तीस, एक सैंतीस, उन्नीस ज़्यादा लिया है। तो अब उन्नीस का औसत निकाल लेते हैं, उन्नीस अब बट्टे में क्या हो जाएगा पचास। अब इसका औसत, अब हम ऑप्शन पर नज़र डाल रहे हैं, ये पूरा पूरा नहीं कटेगा, आएगा आंसर पॉइंट में, दिमाग लगाते हैं इसको, जब से भाग देंगे देंगे अपने मन से हम दो से गुना कर देते हैं। यही चीज कर रहा हूं सीखने के लिए। कुछ बच्चा पचास उन्नीस को पचास से भाग देने में लगा हुआ है, आज भाग निकाल के छोड़ेंगे, छोड़ेंगे नहीं। अरे बुढ़वा का दिमाग कहाँ है जी, जब पॉइंट में तोड़ना है पचास तो है, इसको सौ बनाओ ना, नीचे में जीरो लाओ ना, जीरो नीचे में आ गया, फिर से पॉइंट में इसको कन्वर्ट कर लेंगे। अब देखो कितना हो गया, उन्नीस दूना अड़तीस, अड़तीस बटे सौ तोड़ दिए जीरो पॉइंट थ्री एट। अब आपको क्या करना है, अब देखिए आपने क्या ले लिया है, ज्यादा ले लिया है, तो घटाना पड़ेगा। तो तेईस में से सही औसत तेईस है ना, तो तेईस में से माइनस करो जीरो पॉइंट थ्री एट, इसका आंसर क्या आएगा बाईस पॉइंट बासठ, ये है आंसर, ऑप्शन नंबर सेकेंड। आई बात समझ में, क्लियर हो रहा है बरखुरदार? बढ़िया से पढ़िए, नौकरी चाहिए ना, मजे के लिए तो नहीं आए ना, नौकरी चाहिए ना, तो पढ़िए, आपके फायदे के लिए कर रहा हूँ, ठीक है। पढ़िए, एक बार विश्वास करके आप पूरा पढ़ जाइए। मैं तो कह रहा कि क्लास में पढ़ लीजिए और तब एक बार विश्वास कीजिए, मैं इसका आपका कुछ ले नहीं रहा हूँ, ट्रस्ट कीजिए, देखिए नहीं कि सर क्या दिए हैं। अगला नेक्स्ट, अगला देखिए, ये क्वेश्चन बहुत आसान है, डाटा खाली रहता है, ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ये हार्ड क्वेश्चन, क्वेश्चन में जान नहीं है, बुड़बक बनाने वाला एक क्वेश्चन है, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ क्वेश्चन। पंद्रह परीक्षा परिणामों का औसत साठ है, पंद्रह परीक्षा परिणामों का औसत साठ है। यदि पहले आठ परिणामों का औसत अंठावन है, अंतिम छह परिणामों का औसत बासठ है, तो नौवीं परीक्षा परिणाम आपको ज्ञात करना, उसका अंक कितना था। ऑप्शन है आपका साठ, दूसरा ऑप्शन है चौंसठ, तीसरा ऑप्शन है बासठ और लास्ट ऑप्शन है सिक्सटी थ्री। तो अब हम निकालते हैं, यहाँ पे देखिए निकाल रहे हैं, तो पंद्रह परीक्षा परिणाम, तो पंद्रह का कितना था साठ, तो पंद्रह का योग निकाल लेते हैं, तो क्या हो जाएगा पंद्रह गुने साठ, तो पंद्रह गुने साठ कितना हो गया नौ सौ, पंद्रह छक्के नब्बे। अब पंद्रह में पहले आठ का परिणाम कितना है अंठावन, तो आठ का निकाल लेते हैं, आठ गुने अंठावन, तो कितना हो जाएगा अठी अठी चौंसठ का छः हाथ में, आह एक्सट्रीमली सॉरी, अठी अठी चौंसठ का, इसको हटाइए, अठी अठी चौंसठ का चार हाथ में छः, आ आठ पंचे चालीस आ चालीस छः छियालीस, चार सौ चौंसठ हो जाएगा। क्लियर हो गया। अब अंतिम छः का, तो छः का भी योग निकाल लेते हैं। छः का कितना है बासठ, तो छः से छः दूनी बारह का दो हाथ में एक, चार छत्तीस एक सैंतीस हो गया। अब देखिए, अब क्वेश्चन यहाँ पे क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि पंद्रह का योग कितना आया नौ सौ, अब पंद्रह में आठ का योग आया चार सौ चौंसठ और छः का योग आया तीन सौ बहत्तर, तो इन दोनों को जोड़ देते हैं तो कितना हो गया चौदह हो गया। तो चौदह का योग कितना हो गया, तो इन दोनों को प्लस कीजिए तो चार दो आ चार छः, सात छः तेरह, चार तीन सात आ एक आठ हो गया। तो आप एक का निकालना है, नौवीं, नौवीं कहे, दसवीं कहे, ग्यारहवीं, कोई भी एक कह देगा आपको निकालने के लिए। तो अब नौ सौ में से छत्तीस को घटा देते हैं तो आंसर कितना आएगा चौंसठ आएगा इसका आंसर, सिक्सटी फोर है इसका आंसर। आई बात समझ में, क्लियर हुआ सारी चीजें, कोई दिक्कत देख लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसी में कभी कभार यहाँ पर जब यहाँ पंद्रह नंबर है, कभी कभार जानते हैं यहाँ दे देगा आपको एक ज़्यादा सोलह नंबर देगा, यहाँ देगा कहेगा कि नौ संख्या का, यहाँ कहेगा सात, इसको जोड़ोगे सोलह जाएगा, तो ये बड़ा आ गया तो इसमें से छोटे को घटा देना, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अब आप ये क्वेश्चन बना लेना घर पे, मैं आपको लिखा देता हूँ, ठीक है। ये बहुत सिंपल है, बना लेने का आप भी बना लेना, देख लेना। नौ संख्याओं का औसत पंद्रह है, the sum of nine numbers is fifteen, पंद्रह है। यदि पहली पांच संख्याओं का औसत तेरह है और अंतिम पांच संख्याओं का औसत सत्रह है, ठीक है, यदि पहली पांच संख्याओं का औसत तेरह है और अंतिम पांच संख्याओं का औसत सत्रह है तो पांचवी संख्या क्या होगी? ऑप्शन है अठारह, सोलह, बीस और पंद्रह। इसमें कभी कभार करता क्या है, ये तो आप इजी है कैलकुलेशन बनाए, थोड़ा पैसे टाइम बचा के रखो। देखो हर तरह के क्वेश्चन होते हैं, कभी कभार क्वेश्चन क्या हुआ, हर तरह का सेट होता है, खाली हार्ड एक क्वेश्चन नहीं पूछता है, खाली इजी एक क्वेश्चन नहीं पूछता, वो सेट बनाता है, उसको एक्सपर्ट होता है। ऐसा सेट करेगा आपको लगेगा बाप रे क्या क्वेश्चन कर दिया है। इजी, मीडियम और हार्ड हर तरह के क्वेश्चन होते हैं। तो अगर कोई क्वेश्चन इजी आए तो आप उसको धड़ाक से बना के टाइम बचा लो, क्योंकि अगर क्वेश्चन इजी आया हुआ है सामने में तो समझ जाना अगला क्वेश्चन हार्ड आने वाला है। तो अब हार्ड क्वेश्चन में हो सकता है भाई कि आपको 30 सेकेंड 40 सेकेंड का टाइम लगे, तो इजी क्वेश्चन 10 सेकेंड बना लिए। अब इसका भी जो 30 सेकेंड टाइम बचा और उसका भी जो 30-40 सेकेंड टाइम बचा वो बना के रखिए आप, 70-80 सेकेंड बच गया आपके पास, एक डेढ़ मिनट का टाइम बचा, अब वो हार्ड क्वेश्चन के लिए टाइम दीजिए अच्छे से। ऐसे बनाया जाता है। कोई क्वेश्चन पाँच सेकेंड में बन जाएगा, किसी क्वेश्चन में हो सकता है कि 50 सेकेंड का टाइम लग जाए, तो टाइम बाहर से तो नहीं लाएंगे। अब देखो इसमें एक अच्छा क्वेश्चन है, मैं वो भी देता हूं, आप बना लेना घर पे, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, एकदम डाटा हार्ड है। देखो क्वेश्चन वही है, देखो कल वही नहीं कर रहा हूं, हर तरह का क्वेश्चन है। उन्नीस संख्याओं का औसत छियालीस है, पहली पांच संख्याओं का औसत उनचास है और अगली छह संख्याओं का औसत चौवन है, तो शेष संख्याओं का औसत आपको ज्ञात करनी है। It's a very very important question. दशमलव के एक स्थान तक आपको गोल करना है कि कौन सा इसमें होगा। उन्नीस संख्याओं का औसत छियालीस, तो उन्नीस गुने छियालीस, देखो उन्नीस गुने छियालीस कैलकुलेशन। पांच संख्याओं का औसत तो पांच गुने उनचास, फिर अंत अगली छह संख्याओं का औसत तो छह गुने चौवन, इन दोनों का निकाल, कितना अच्छा कैलकुलेशन दिया हुआ था, तभी तो बोलता हूं। अब क्या करना, इन दोनों को गुना करके जोड़ देना, तो ये कितनी संख्या होगी ग्यारह, और ये क्या थी उन्नीस संख्या है। तो अब इसको घटाना पड़ेगा, ये जितना आया और इन दोनों को प्लस करके जितना आया इसमें से इसको घटा देना, ये जो उन्नीस वाला बड़ा है तो इसमें से इसको घटा देना। अब आ गया शेष संख्या, तो ये ग्यारह संख्या है, ये उन्नीस संख्या है, तो ग्यारह और उन्नीस का गैप क्या हो जाएगा आठ का, इन दोनों को जो घटा के आएगा आठ से फिर भाग देना पड़ेगा, शेष संख्याओं का औसत ज्ञात करने के लिए कह रहा है। तो कितना अच्छा क्वेश्चन है, तो टाइम लगेगा कि नहीं आता है, लेकिन कैलकुलेशन के कारण आपको टाइम लगेगा। इसमें यहाँ पर रहता कि दस संख्याओं का औसत पाँच है, पाँच संख्याओं का औसत चार है, चार संख्याओं का औसत इतना है, तो, तो ईजी बन जाता। तो मैं ईजी भी ला सकता तो वही कराओ, लेकिन नहीं, मैंने कभी कहा कि मैंने शिक्षक के तौर पर कभी गलत नहीं की छात्रों के सामने में, जरूरत नहीं पड़ी, जो आ रहा है भाई वही ना हम देंगे, हम अपने घर से थोड़ी दे रहे हैं। बना लीजिएगा इसको, कैलकुलेशन जबरदस्त बनेगा, ये सब क्वेश्चन बनाइए कीजिएगा, मैं आपके लिए छोड़ के जा रहा हूँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, बेहतरीन क्वेश्चन है और जबरदस्त सॉल्यूशन देता हूँ, ये कई सेकंड में निकलवा दूंगा, क्रिकेट पारी वाला क्वेश्चन है। एक बल्लेबाज ने पंद्रहवीं पारी में संतानवे रन बनाए, जिससे उसकी बल्लेबाजी औसत पांच बढ़ गया। तो पंद्रह पारियों के बाद उसके औसत रन का स्कोर बताना कि एवरेज रन कितना हो गया, बढ़ेगा, जाहिर सी बात है। तो एक बल्ला बल्लेबाजी जो है, एक बल्लेबाज जो है बैट्समैन जो है, पंद्रहवीं पारी में संतानवे रन ठोक दिया, मारा सेंचुरी से तीन कम ठोक दिया, एवरेज रन तुरंत बूस्ट कर गया, पांच का धर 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 चलने लगा। तो कह रहा है कि पंद्रहवीं पारी के बाद एवरेज रन कितना बढ़ गया, बढ़ेगा ही तो कितना हो गया ज्ञात कीजिए। ऑप्शन है बानवे, सत्ताईस, पंद्रह और बयासी। देखो जबरदस्त सॉल्यूशन देता हूं। पंद्रहवीं पारी में उसने सत्तानवे रन बनाया, जिससे उसकी बल्लेबाजी पांच बढ़ गया। तो पंद्रहवीं पारी में संतानवे रन बनाया तब ना पांच बढ़ा, तो पंद्रहवीं पारी तक उसका एवरेज रन कितना हो गया, पंद्रह पंचे पचहत्तर, पंद्रह को पांच से गुना कर दिए तो संतानवे घटा देते हैं संतानवे में से, तो कितना आ गया बाईस। पांच बनाया ना तो पंद्रह पंचे पचहत्तर, संतानवे में से घटाए पचहत्तर, बाईस। क्लियर हो गया। अब इसका एवरेज रन क्या हो गया पंचानवे थी पंद्रहवीं पारी तक बाईस का। अगर ये क्वेश्चन पूछता कि ध्यान से सुनो, क्वेश्चन थोड़ा ट्विस्ट है, पंद्रहवीं पारी तक उसका एवरेज रन कितना था तो आंसर आता बाईस, लेकिन सोनी पूछ रहा है क्वेश्चन क्या कर रहा है, पंद्रहवीं पारी के बाद after fifteen innings what will be his average score.
ऑफ रन्स। तो पांच जोड़ दीजिए, पंद्रहवीं पारी के बाद अब रन कितना बढ़ाया, पांच, तो पंद्रहवीं पारी तक बाईस था, पंद्रहवीं पारी के बाद पूछ रहा है तो पांच ही इसमें जोड़ देते हैं, तो बाईस पांच सत्ताईस, इसका आंसर कितना आएगा, ट्वेंटी सेवन। क्लियर है, कोई दिक्कत? नेक्स्ट, अगला। अब देखिए यहां पे कई तरह के क्वेश्चन आते हैं, मैं आपको हर तरह का क्वेश्चन दे दिया हूं। अब ये क्वेश्चन बहुत ईजी है, एक, एक औसत रन वाला होता है, मैं आपको ये भी एक क्वेश्चन देता हूं। देखिए आज थोड़ा टाइम लगेगा, देख लेना, पहले तो बोला टेंशन मत लीजिए। जो ये अगर जानते हैं, अगर मैं आपको पढ़ाता, जैसे पढ़ाता हूँ अपने तीन घंटा लगता है, ये दो दिन की क्लास मैं आपको दे रहा हूँ, लेकिन यही बोला हूँ ये पैंतालीस पचास मिनट मैक्सिमम जाएगा, एक घंटा, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, सारा क्वेश्चन आपका बन जाएगा। इसकी एक क्लास और दूंगी मैं, ज़्यादा क्लास खींचना नहीं चाहता। एक गेंदबाज पहले चौदह मैचों में प्रति औसतन बारह विकेट लेता है, चौदह मैचों में औसतन बारह विकेट लेता है। उन्होंने सभी अट्ठाईस मैच खेले और प्रति मैच औसतन बारह विकेट लिए। तो पिछले चौदह मैच में गेंदबाज द्वारा प्रति मैच के लिए लिए गए औसत विकेट क्या है? It's a very very important question और ये धड़ाक से बन जाएगा आंसर। देखो तो आप क्या करो, एक गेंदबाज पहले चौदह मैच में, पहले चौदह मैच में औसतन कितने रन विकेट लेता है, तो मैं बारह विकेट लेता है चौदह के अंदर, एक मिनट, चौदह के अंदर बारह विकेट लेता है, लेकिन उसने टोटल कितने मैच खेले, अट्ठाईस मैच खेले। तो अट्ठाईस में किस एवरेज से रन बनाया, बारह से, तो अट्ठाईस मैच में टोटल विकेट कितना लिया वो निकाले। अट्ठाईस बारह को गुणा कर देते हैं, बारह अट्ठे छियानवे का छः, हाथ में नौ, बारह दूना चौबीस, और चौबीस नौ तैंतीस। क्लियर हो गया, तीन सौ छत्तीस रन बनाया। अब अट्ठाईस में से चौदह मैच में कितने विकेट लिए, बारह औसत था, बारह के एवरेज से ले रहा है, तो चौदह गुने बारह, कह रहा हूं सब क्वेश्चन वहीं से बनेगा, दिमाग लगाएंगे, बारह से गुनेंगे तो कितना हो जाएगा, बारह चौक अड़तालीस का आठ, हाथ में चार, बारह कन बारह और चार कितना हो गया सोलह, एक सौ अड़सठ। तो कह रहा है कि पिछले चौदह मैच के गेंदबाज में द्वारा प्रति विकेट की संख्या निकालनी, यानी कि औसत में निकालना है। तो लास्ट अट्ठाईस मैच में तीन सौ छत्तीस विकेट लिया, चौदह मैच में आ, क्या कहते हैं एक सौ अड़सठ विकेट लिया, तो चौदह मैच में बाकी चौदह मैच और बचा, तो चौदह मैच में कितना लिख लेगा, तो इसको घटा देते हैं। तो चौदह मैच अट्ठाईस में से चौदह वाले घटाते हैं तो कितना हो गया, ये हो गया आठ, ये हो गया दो, इस पे चला गया बारह, छः, ये क्या हो गया एक सौ अड़सठ। अब एक सौ अड़सठ हो गया। अब ये कितने का निकला, चौदह का निकला आपका। तो एक सौ अड़सठ में चौदह, एक सौ अड़सठ विकेट लिया है चौदह मैच में, तो आपको क्या पूछ रहा है, देखो औसत पूछ रहा है, तो एक सौ अड़सठ को चौदह से भाग दे देते हैं, चौदह का चौदह, दो इस पे चला गया, चौदह दूनी अट्ठाईस, कितना हो जाएगा बारह। एवरेज कितना था बारह, यानी कि अंतिम जो चौदह पारियां थी उसने फिर बारह के एवरेज से ले लिया। आई बात समझ में, कंप्लीट है, कोई दिक्कत तो नहीं। देख लीजिए अगला क्वेश्चन नेक्स्ट। इस क्वेश्चन में था कुछ नहीं, खाली आपको समझना भर था। यहां तक तो क्लियर है। अब देखिए अगला बेहतरीन क्वेश्चन मैं दे रहा हूं, जबरदस्त क्वेश्चन है, कहता रहा हूं जबरदस्त। तीन, it's a very very important question. तीन संख्याओं का औसत 45 है, the average of three numbers is 45। तीन संख्याओं का औसत 45 है। पहली संख्या दूसरी संख्या का तिगुना है और दूसरी संख्या तीसरी का दोगुना है। तो पहली और दूसरी के बीच में, संख्या के बीच में डिफरेंस ज्ञात करना है, अंतर ज्ञात करना, जबरदस्त क्वेश्चन है। ये रेशियो एंड प्रोपोर्शन और एवरेज दोनों को चेक कर रहा है इस क्वेश्चन के माध्यम से। जी ये क्वेश्चन उसी स्टूडेंट से बन पाएगा जिसका मैथ का लेवल बहुत अच्छा होगा, जो रेशियो एंड प्रोपोर्शन भी पढ़ के आया होगा। और पिछली क्लास में बोला पढ़ के आए होंगे तो ये बनेगा, कनेक्टेड होता है। तो तीन संख्या का औसत 45 है, ये तो बाद में देखेंगे, पहले रिलेशन बनाइए। पहली संख्या दूसरी संख्या से तिगुनी है, तीन संख्या है तो हम तीनों संख्या क्या मान लेते हैं, एबीसी मान लेते हैं। तीनों संख्या क्या मान लेते हैं, एबीसी। तो देखिए पहली संख्या दूसरी का, मैं यहां क्लियर करता हूं इसको, यहां लिखता हूं, पहली संख्या दूसरी संख्या का दुगुना है। देखिए तो पहली संख्या ए दूसरी संख्या का दुगुना तो बी का डबल, ठीक है। तो इसको मैं डायरेक्ट लिख दूं, ए रेशियो बी बराबर क्या हो जाएगा, टू रेशियो वन। ये आपको समझ में आ गया होगा। बी को नीचे उठा के ले आए तो ऊपर में क्या बच गया दो, और नीचे में एक, तो ए रेशियो बी क्या हो जाएगा दो रेशियो एक। अब क्या करा है, दूसरी संख्या तीसरी से दुगुनी है, तो दूसरी संख्या यानी कि बी तीसरी से दुगुनी है, तो तीसरा है सी दोगुना दो, तो बी रेशियो सी कितना हो जाएगा, फिर हो जाएगा ये टू रेशियो वन। अच्छा इसमें तिगुना है, पहली संख्या दूसरी से, ये बोर्ड के कारण दिखाई नहीं पड़ रहा है, पहली संख्या दूसरी से तिगुनी है, एक्सट्रीमली सॉरी यहाँ तीन कर दीजिए, तिगुना करा है, तो A ratio B three ratio one. अब दूसरी संख्या तीसरी से दुगुनी, तो तीसरी से दुगुनी, तो टू रेशियो। अब आप याद करो रेशियो एंड प्रोपोर्शन की क्लास। अब आप क्या निकालोगे यहाँ पे, A ratio B ratio C, तो A ratio B ratio C आपको याद है मैं क्या बोला था, कैसे निकालेंगे, यही बताया था। ए रेशियो बी रेशियो कैसे निकालेंगे। अब ये ए रेशियो बी क्या है, three ratio one, B ratio C क्या है, टू रेशियो वन, तो इस टू से बारी बारी से इसको गुना करेंगे, आपको याद होगा टू, तो दो तिया छः, यहाँ लिख रहा हूं मैं, दो से दो एकान दो, और लास्ट में क्या बोला था, इन दोनों को गुना कर दे, एक को एक से गुना करेंगे एक, ये A ratio B ratio C निकल गया, यानी कि पहली दूसरी और तीसरी संख्या का अनुपात निकल गया। अब देखो तीनों संख्याओं का औसत क्या है 45, तो तीनों संख्याओं का योग क्या हो जाएगा 45 गुने तीन। इसको गुना करके भी आप रख सकते हो, लेकिन न लिख रखो गुना करके तो ठीक है, क्योंकि कभी कभार हार्ड डाटा दे देगा, गुना कर लोगे फिर बाद में काटना पड़ेगा। देखो मैं यहीं तक छोड़ देता हूँ, यहीं से थोड़ा दिमाग लगाया करना, इसको यहीं छोड़ दिए। तो तीन संख्याओं का औसत था पैंतालीस, तो तीन संख्याओं का योग, अगर आपको भी लिखना है तो मैं लिख देता हूँ आपको समझाने के लिए। तीन संख्याओं का योग कितना हो गया, तीन पंचे पंद्रह, आ तीन चौका बारह, एक तेरह, एक सौ पैंतीस आ गया, ये कंप्लीट हो गया। अब देखिए, अब आप याद करो रेशियो एंड प्रोपोर्शन की क्लास में क्या बोला था कि अगर टोटल संख्या दी हुई है और उसे कैसे हिस्सा निकालते हैं, 135 रुपया है, इसको छः अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में बांटना है, टोटल दिया हुआ है, अब किसका निकालना है आपको, देखो पहली और दूसरी के अंतर, तो पहली है छः दूसरी है दो, तो इसका अंतर, तो छः और दो का क्या हो गया 135 ले लेंगे, और छः और दो का अंतर क्या हो गया चार, और नीचे में क्या बताया था तीनों को जोड़ के रखेंगे, छः दो आठ एक नौ, ये क्लियर हुआ, पंद्रह नमा एक सौ पैंतीस, पंद्रह चौका साठ, इसका आंसर क्या आएगा साठ, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला। It's a very very important question, बहुत धांसू क्वेश्चन था ये, ठीक है। देख लेना जब भी आए पहले रिलेशन बना लेना इस तरह का क्वेश्चन में, और तब ये बनेगा, कोई दिक्कत तो नहीं। रुक जाइए अभी, अभी रुक जाइए, कहाँ अभी आज है, अभी रुकिए, अब दिक्कत नहीं होगी, कुछ इजी क्वेश्चन भी है, ये क्लियर हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं, बना लेंगे इस तरह का क्वेश्चन। चलिए अभी देखो यहाँ पर जैसे ये आया ना गुना नहीं, अगर यहीं गुना नहीं किए रहते तो यहाँ 135 के बदला आप क्या लिखते 45 गुने तीन, तो ये इजी होता। 45 गुने तीन देखो डायरेक्ट नौ से कट जाता, नौ पच्चीस पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह चौका साठ, इजी था तो गुना भी कर दे, कोई फर्क नहीं, लेकिन डाटा बड़ा रहता गुना करके नहीं रखना, क्योंकि हमको काटना ही है, देखते हैं कट जाता है तो काट देंगे, नहीं तो लास्ट में गुना करना ही पड़ेगा, थोड़ा सा दिमाग लगाया कीजिएगा, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट। अब टेंशन मत लीजिए, ये खाली बुर्बक बनाने वाला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में कुछ नहीं है, ये खाली बुर्बक बनाएगा आपको, डराता है विद्यार्थी को, डरा के विद्यार्थी डर जाता है। एन वन एन टू, अरे ए बी सी डी दे देता है, एन वन एन टू दे दिया तो क्या दिक्कत हो गया, पी क्यू पी आर दे दिया, विद्यार्थी बाप रे क्या आया था, कुछ कुछ नहीं है। देखो क्या है क्वेश्चन, थोड़ा दिमाग लगाना, टिपिकल क्वेश्चन है। एन वन और एन टू, संख्या एन वन और एन टू का औसत कितना है सत्रह, और एन टू और एन थ्री का औसत कितना है चौवालीस, फोर्टी फोर है। तो क्या निकालना आपको, एन थ्री और एन वन के बीच का अंतर निकालना है, ठीक है। ऑप्शन है पैंतीस, सत्ताईस, छत्तीस और चौवन। देखो तो एन वन और एन टू का औसत है सत्रह, तो एन वन और एन टू का पहले हम योग निकाल लेते हैं। तो एन वन और एन टू का योग कितना हो गया, सत्रह दूनी चौंतीस। सब वहीं से निकाल रहे हैं, योग बराबर संख्या गुने औसत, संख्या दो है इसलिए सत्रह को दो से गुना कर दिए। ये सब चीजें ध्यान रखना, तभी तो बोल रहा हूं कि एक चीज ध्यान से सुना करो। सत्रह, अब क्या रहा है, एन टू और एन थ्री का औसत चौवालीस, तो एन टू और एन थ्री कितना हो गया, इसको भी दो से गुना करेंगे अट्ठासी। अब आपको क्या कर रहा है निकालने के लिए, अब ध्यान से देखिए क्या कर रहा है निकालने के लिए, एन थ्री और एन वन के बीच का अंतर था। अब आप इन दोनों को घटा दीजिए, माइनस माइनस माइनस, देखो अब तो plus N two minus N two cut जाएगा, यहाँ क्या बचा एन थ्री और यहाँ क्या बचा एन वन, अंतर कितना हो गया, इसको घटा देते हैं तो चार, ये कितना हो गया पाँच, तो कितना आ गया आंसर चौवन इसका आंसर है। अब आप देखो इसमें थोड़ा सा एक ट्विस्ट था, ट्विस्ट क्या था समझो, आपको पहले एन वन और एन टू दे चुका है और एन टू और एन थ्री बाद में दिया और कहा एन थ्री और एन वन को, देखो जब पहले मैंने क्या लिखा था, ये ध्यान से देखो, पहले मैंने क्या लिखा N one minus N one plus N two, लेकिन फिर मैंने बाद में देखा, फिर मैंने बाद वाले को ऊपर में रख दिया, क्यों? तो मैंने यहां देखा निकालना क्या था N three minus one, N three minus N one, तो मैंने जैसे ही देखा कि एन थ्री दूसरे टर्म में दिया हुआ तो मैंने फट से ऊपर कर दिया, क्योंकि मुझे N three minus N one निकालना इसलिए इसको ऊपर कर दिया। अगर आप पहले तो यही था ना, तो पहले इसी को लिखोगे ना, ये थोड़ी जानेगा क्या, वो तो बाद में पता चलेगा। अगर इसको आप नीचे कर देते या तब घटाते तो ये उल्टा आंसर आता आपका, आंसर गलत होने के चांसेस ज्यादा होते। समझ गए? थोड़ा प्रेजेंस ऑफ माइंड अच्छा रखा कि इसका आंसर कितना आएगा 54। अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट, ये भी बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, सिर्फ पूछा हुआ है, हम आपको बता देते हैं, ठीक है जी। ये भी क्वेश्चन लिखिए, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, टेंशन मत लीजिए। टी, यू और वी का औसत वजन बयालीस केजी है, टेंशन मत लीजिए, लास्ट क्वेश्चन है, घबराना नहीं है। फिर अगली क्लास इसकी एक और होगी, बड़े टिपिकल क्वेश्चन सब आएंगे, वन लाइनर, धराधर आंसर, एक एक सेकंड में आंसर निकलवा दूँ ना, दिल खुश करूंगा, देखना हार्ड क्वेश्चन का कैसे बनाता हूँ। टी, यू और वी का औसत वजन बयालीस किलोग्राम है, यदि टी और यू का औसत वजन चालीस केजी ग्राम है और यू और वी का औसत वजन छत्तीस किलोग्राम है, तो यू का वजन निकालना है। ऑप्शन है बाईस केजी, चौबीस केजी, छब्बीस केजी और उनतीस केजी। देखिए ये क्वेश्चन में जान कुछ नहीं, ये बुर्बक बनाने वाला क्वेश्चन है, थोड़ा पेशेंस रखो। टी यू वी दे दिया तो बच्चा कंफ्यूज हो जाता है। तो टी यू वी का औसत वजन कितना है बयालीस, तो T plus U plus V, आप तीनों का योग निकालो, तो बयालीस गुने तीन कितना हो गया, तीन दूनी छः, तीन चौका बारह, एक सौ छब्बीस। अब क्या करा है, टी और यू का औसत वजन कितना है चालीस, तो टी और यू का औसत वजन क्या हो जाएगा, तो निकाल लेते हैं, टी प्लस यू कितना हो जाएगा चालीस दूना अस्सी, और फिर u plus we, तो u plus we कितना हो जाएगा, u plus we कितना हो जाएगा, कितना है औसत वजन छत्तीस, कितना हो जाएगा बहत्तर। अब आप इन दोनों को पहले जोड़ दीजिए, देखिए क्या आएगा, ध्यान से देखना, t प्लस दो बार u आएगा, तो मैं अभी अलग ही रखता हूँ, u प्लस यू और लास्ट में क्या आएगा v, कितना हो गया, इसको जोड़ देते हैं तो दो आठ सात पंद्रह, एक सौ बावन। यहाँ तक क्लियर हुआ आपको। अब देखिए यहाँ पे तो t plus U plus V कितना आया है, एक सौ छब्बीस। आपको किसका निकालना है, u का। तो t plus U plus V का वैल्यू इसमें रख दीजिए, तो t plus U plus V का वैल्यू रख देते हैं एक सौ छब्बीस, और यहाँ पे क्या बच गया, u बराबर क्या हो गया, एक सौ बावन हो गया। अब u का वैल्यू निकालना है, एक सौ बावन में से छब्बीस घटाएंगे तो कितना आंसर आएगा, छब्बीस। तो u का वैल्यू क्या होगा, छब्बीस। आई बात समझ में, क्लियर हुआ। चलिए आज हम इतना ही रखते हैं। बेहतरीन क्लास थी, दिक्कत हो जिनका लेवल लो होगा थोड़ा बार बार देख लेना, दस बीस परसेंट दिक्कत हो सकती है क्योंकि कुछ क्वेश्चन बहुत अच्छे थे। एक क्लास में इसकी आपको और दूंगा अगली क्लास औसत की, उसके बाद ये औसत चैप्टर कंप्लीट, उसके बाद पहुंचेंगे धड़ाक से परसेंटेज पे, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अपने और अपनों का ख्याल रखें। जय जवान, जय किसान, जय हिंदुस्तान।